Hello everyone, welcome to Solution Hub. आज की वीडियो में हम एक फिगर ऑफ स्पीच को कवर करने जा रहे हैं जिसका नाम है मेटोनमी। तो इस फिगर ऑफ स्पीच को करेंगे, इसका क्या मीनिंग होता है? ये ग्रीक वर्ड है और ग्रीक में इसका मीनिंग है अ चेंज ऑफ नेम। जब हम किसी वर्ड का यूज़ करते हैं किसी भी सेंटेंस में, लेकिन वो वर्ड जो है किसी और चीज़ से एसोसिएट करता है, किसी और चीज़ से मेल खाता है, so that is called metonymy. इसकी डेफिनेशन को जानेंगे। So a term applied for one thing is used for another with which it has become closely associated. एक ऐसी टर्म हम अप्लाई करते हैं किसी सेंटेंस में जो एक्चुअल में वहाँ पर वो मीनिंग नहीं रिप्रेजेंट करती है, लेकिन उससे मिलता जुलता मीनिंग जो है हमें उस सेंटेंस में देती है। जैसे एग्जांपल से जानते हैं that pen is mightier than sword. तो पेन यहाँ पर किसके लिए यूज़ किया गया है? एक राइटर के लिए, और स्वॉर्ड जो है वो यूज़ किया गया है एक सोल्जर के लिए। तो यहाँ पर वर्ड यूज़ किया है पेन, लेकिन मेन यूज़ क्या कहना चाह रहा है, वो राइटर के बारे में बात करना चाह रहा है। तो जब हम किसी एक टर्म का, किसी एक वर्ड का यूज़ किसी सेंटेंस में करते हैं लेकिन उसका मीनिंग कुछ और होता है, यानी कि वो किसी और चीज़ का मीनिंग दे रही होती है वहाँ पर, so that is called metonymy. इस टर्म को हम मेटोनमी के तरह रिप्रेजेंट करते हैं। माइटियर यानी कि ताकतवर। So pen is mightier than sword. इसका क्या मीनिंग है कि जो लेखक की कलम है उस वो ज़्यादा ताकतवर होती है किसी सोल्जर से, यानी कि सोल्जर की तलवार से। आगे के एग्जाम्पल्स देखते हैं। He addressed to the chair. अब यहाँ पर चेयर वर्ड तो यूज़ किया है, he addressed to the chair, यानी कि उसने उस चेयर की तरफ इशारा किया, लेकिन इशारा चेयर की तरफ नहीं किया है, वहाँ पर वो किसी और चीज़ के बारे में बताना चाह रहा है। और वो और चीज़ क्या है? A person who is seated on the chair, यानी कि एक ऐसा बंदा जो उस चेयर पे बैठा है उसके बारे में बात कर रहा है, लेकिन एड्रेस कर रहा है उस चेयर को। आगे एग्जाम्पल देखते हैं। आगे के एग्जाम्पल में दिया हुआ है हेयर कम्स द क्राउन। अब यहाँ पर क्राउन वर्ड यूज किया है, तो क्राउन ताज कोई चलकर थोड़ा ना आ रहा है, जिस राजा ने उस ताज को पहना है उस राजा के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है, किंग के बारे में बात की जा रही है। तो वहाँ पर ऐसा का, आ, कहा जाना चाहिए that here comes the crown, यानी कि ये देखिए राजा आ रहे हैं, ये राजा हमारे आ गए हैं, ना कि ताज आ गया है। ताज नहीं, यहाँ पर बेसिकली वो क्राउन वर्ड राजा के लिए यूज किया गया है। I have read Milton, मैंने मिल्टन को पढ़ा। अब मिल्टन को कोई थोड़ा ना पढ़ सकता है, उसके वर्ड्स को पढ़, वर्क्स को पढ़ सकता है। तो मिल्टन से यहाँ पर रिप्रेजेंट करता है मिल्टन के वर्क्स को, यानी कि मिल्टन ने जो वर्क्स लिखे हैं उसके बारे में बात की है कि मैंने मिल्टन के वर्क्स को पढ़ा, लेकिन फ्रेज हम क्या यूज करते हैं, I have read Milton. उसी तरह एक और सेंटेंस है I love to read Shakespeare. किसी एक साउथ मूवी में भी ये रिसेंटली ऐसा कोट आया था I love my Shakespeare. तो वो I love my Shakespeare से वहाँ पर कहना चाहता है कि मुझे मेरे शेक्सपियर को पढ़ना पसंद है, उसके वर्क्स को पढ़ना पसंद है।
I love to read Shakespeare, तो शेक्सपियर को कोई थोड़ा ना पढ़ सकता है, उसके वर्क्स को ही कोई पढ़ सकता है, उसके इतने अच्छे अच्छे प्लेज हैं उनको कोई पढ़ सकता है। तो शेक्सपियर के वर्क्स के लिए यहाँ पर ये जो टर्म है यूज़ की गई है। तो इन सभी एग्जाम्पल्स में मेटोनमी जो टर्म है, फिगर ऑफ स्पीच जो है वो यूज़ हुई है। आगे देखते हैं, the news came from the White House. America की बात की गई है, अमेरिका के प्रेसिडेंट हाउस की बात की गई है यहाँ पर व्हाइट हाउस, तो जहाँ पर प्रेसिडेंट बैठते हैं वहाँ के। तो न्यूज़ सीधा कहाँ से आई है? व्हाइट हाउस से, यानी कि अमेरिका के प्रेसिडेंट ऑफिस से डायरेक्टली न्यूज़ आई है। यहाँ पर प्रेसिडेंट ऑफिस अमेरिका का रिप्रेजेंट किया जाना चाहिए। आगे एक एग्जाम्पल है, काफ़ी अच्छा एग्जाम्पल है, ये भी शेक्सपियर का ही एग्जाम्पल है। शेक्सपियर का एक प्ले है एज यू लाइक इट, उससे ये एग्जाम्पल लिया गया है। डबलेट एंड होस एक अच्छी फ्रेज है। डबलेट एंड होस जो है ये लगभग चौदहवीं से पंद्रहवीं शताब्दी के बीच में पहनी जाने वाली एक मैन वियर थी, यानी कि जो व्यक्ति पुरुष जो है वो ये पोशाक पहनते थे। लगभग एक ऐसी पोशाक होती है जैसे हम आज के समय में पहनते हैं वास्केट वगैरह, उसी तरह की ये पोशाक है। स्लीवलेस जो जैकेट है मैन की, उसे डबलेट एंड होस की तरह यूज़ किया जाता है, लेकिन यहाँ पर डबलेट एंड होस यूज़ किया गया है, वो किसके लिए यूज़ किया गया है? मैन के लिए, मैस्कुलाइन के लिए। और पेटीकोट वर्ड यूज़ किया गया है विमेन के लिए, यानी कि फीमेल जेंडर के लिए। तो जब हम किसी वर्ड का यूज़ करते हैं लेकिन उसका एक्चुअल मीनिंग कुछ और होता है। अब इसका मीनिंग देखिए, doublet and hose must show itself courageous to petticoat, यानी कि अगर हम सीधा एग्जांपल देखें, सीधा ये क्या कहना चाहता है, that man must show itself courageous to petticoat, यानी कि एक बंदा है उसे एक औरत के सामने अपनी बहादुरता दिखानी ही पड़ती है, तभी वो उससे इम्प्रेस होगी, ऐसा यहाँ पर कह-, कहा जाना चाहिए। तो उसके लिए फ्रेज कौन सी यूज़ की गई, वर्ड्स कौन से यूज़ किए गए, डबलेट एंड होज यूज़ किए गए मैन के लिए और पेटीकोट यूज़ किया गया वुमेन के लिए। तो इस तरह से मेटोनमी जो Literary Term है, फिगर ऑफ स्पीच है, वो वर्क करती है। काफ़ी अच्छे एग्जाम्पल्स हैं। एग्जाम्पल के थ्रू अगर आप फिगर ऑफ स्पीच को कवर करते हैं तो काफ़ी अच्छे से ये कवर हो जाती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट Literary Term है, तो तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।